Love after divorce episode 12। वो शख्स एग्रेसिवली जिया को किस करने लगता है। अचानक किसी स्ट्रेंजर के द्वारा किस करने से जिया एकदम शॉक्ड हो जाती है। उसका माइंड भी ब्लैक हो जाता है। ये किस जिया के लिए अनएक्सपेक्टेड था, लेकिन जब वो होश में आती है तो उसे रियलाइज होता है कि अभी क्या हो रहा है। वो एक झटके से उस शख्स को खुद से दूर करती है और फिर गुस्से से you bloody bastard बोलते हुए एक जोरदार थप्पड़ उस अनजान शख्स से गालों पे जड़ देती है, जिससे उस अनजान शख्स का फेस भी एक साइड झुक जाता है। जिया उस शख्स को बिना कोई मौका दिए एक जोरदार लात उस शख्स के पैरों में मारकर वहां से चली जाती है। वही वो शख्स जिसके लिए जिया यहाँ पे देखना और उसका थप्पड़ मारना दोनों ही अनएक्सपेक्टेड था। वो शख्स पहले ही जिया के थप्पड़ की वजह से किसी स्टैच्यू की तरह अपनी जगह पे खड़ा जिया को ही देख रहा था, लेकिन जिया के लात मारने की वजह से वो अपने पैर पकड़ लेता है। कुछ देर बाद जब उस अनजान शख्स को एहसास होता है कि अभी जो हुआ है वो सब रियलिटी है, तो वो जिया को ढूंढने लगता है, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी क्योंकि जिया वहां से जा चुकी थी। वो अनजान शख्स जिया को पागलों की तरह इधर उधर ढूंढते हुए सुहानी सुहानी बोलने लगता है, लेकिन उसे वो कहीं नहीं मिलती है, जिससे वो शख्स एकदम बौखला जाता है और जिया को ढूंढना जारी रखता है। तभी वहां पे निहाल भागते हुए आता है और उसके कंधे पे हाथ रखते हुए बोलता है, आदित्य सर फाइनली आप मिल गए, लेकिन आप यहाँ किसे ढूंढ रहे हैं? आपकी बुआ जी तो बाहर है और आप ही का वेट कर रही है। उद्धरण चिन्ह। निहाल की बात सुनकर आदित्य थोड़ा बेचैन हो जाता है, लेकिन फिर खुश होते हुए बोलता है, निहाल निहाल तुमने उसे देखा? वो वो अभी यहीं पे थी मेरे सामने, मैंने उसे देखा, लेकिन अचानक वो यहाँ से चली गई बिना मुझसे बात किए ही। शायद वो मुझसे गुस्सा है। आदित्य की बात सुनकर निहाल बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज हो जाता है और अपना सर खुजाते हुए खुद से ही मन में बोलता है, ये सर कहीं पागल तो नहीं हो गए हैं? किसकी बात कर रहे हैं? निहाल अपने में ही खोया हुआ था कि उसे अपने कानों में उस शख्स की रौबदार आवाज पड़ती है। निहाल तुम कहाँ खोए हुए हो? सुन रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? ढूंढो उसे। आदित्य निहाल को खोया हुआ देखकर अपने कोल्ड वॉइस में बोलता है, जिस पर निहाल अपने अपने सर को खुजाते हुए बोलता है, लेकिन किसे ढूंढना है सर? आप नाम तो बता ही नहीं रहे हो। निहाल की बात पर आदित्य एक्साइटेड होते हुए बोलता है, सुहानी वो अभी यहीं पे थी मेरे सामने, मैंने उसे देखा यही एयरपोर्ट में, ढूंढो उसे जल्दी, अभी ज्यादा दूर नहीं गई होगी। आदित्य की बात सुनकर निहाल उदास हो जाता है और अपने सेड टोन में बोलता है, लेकिन सर मुझे तो सुहानी मैडम कहीं पे भी नहीं दिखी। शायद आपको फिर से कोई इल्यूजन हुआ होगा, क्योंकि इन तीन सालों में आपको न जाने कितने ही बार सुहानी मैडम दिखाई दी है। काश आप जो बोल रहे हैं वो सच होता, लेकिन रियलिटी यही है कि सुहानी मैम। इतना बोलकर अचानक निहाल चुप हो जाता है जब उसकी नजर आदित्य के चेहरे पर पड़ती है, क्योंकि आदित्य बेहद ही खतरनाक नजरों से गुस्से में घूर रहा था। आदित्य के गुस्से से भरी लाल आंखें देखकर निहाल डर से कांपने लगता है। उसके माथे पर भी पसीने आ जाते हैं। वो कुछ बोलता उससे पहले ही आदित्य अपने कोल्ड वॉइस में बेहद ही गुस्से से बोलता है, भूल कर भी आगे का वर्ड अपनी जबान पे मत लाना निहाल। सुहानी जिंदा है, वो अभी यहाँ पे थी मेरे सामने, मैंने क्लियरली उसका चेहरा देखा है, मुझे कोई इल्यूजन नहीं हुआ है, ये मेरा दिल जनता है, मैं उसे ढूंढ लूंगा। इतना बोलकर आदित्य वहां से चला जाता है। निहाल भी आदित्य की गुस्से भरी आवाज सुनकर डर जाता है और उसके पीछे पीछे भागते हुए डरते डरते बोलता है, सॉरी सर मुझसे गलती हो गई।
मुझे आपकी बातों पे यकीन है, मैम ठीक है और यही पे है। प्लीज आप अपने गुस्से को शांत कीजिए, ये आपके सेहत के लिए ठीक नहीं है। आज अपने दवाई भी नहीं ली है, प्लीज पहले मेरे साथ चलिए। आपकी बुआ जी भी कब से बाहर आपका वेट कर रही है और आपके दादाजी का भी बहुत सारे कॉल आ चुके हैं। प्लीज मैम को हम बाद में ढूंढ लेंगे, अभी आपका जाना जरूरी है। निहाल आदित्य के पीछे आते हुए उसको समझाते हुए बोलता है। निहाल की बातों को सुन कर भी आदित्य जाने को रेडी नहीं होता है। वो सब जगह जिया को ही ढूंढने लगता है। जैसे तैसे करके निहाल आदित्य को दादाजी का नाम लेकर समझाता है, जिससे आदित्य खुद को शांत करता है। फिर न चाहते हुए भी उसे अभी जाना पड़ता है अपनी बुआ के पास। जी हाँ, जिया को किस करने वाला शख्स कोई और नहीं आदित्य ही था, जो अपने दादाजी के कहने पे अपनी बुआ जी को लेने आया था एयरपोर्ट। निहाल की बात सुनकर आदित्य मन मारकर वहां से चला जाता है। इधर जिया खुद को संभालते हुए जल्दी जल्दी आ रही थी। उसके दिमाग में आदित्य और उसका किस करना ही बार बार आ रहा था, जिससे वो बहुत ही ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाती है। उसे बहुत अजीब सा फील हो रहा था, जिसे वो खुद ही नहीं समझ पा रही थी। आदित्य से मिलने के बाद एक अनजान सा दर्द उसके दिल में होने लगता है। कुछ धुंधली तस्वीरें उसके सामने आने लगती है, जिससे जिया का सर भी दर्द करने लगता है। जिया अपने सर को पकड़ लेती है और खोए हुए ही आगे चलती है। तभी उसे मिश की आवाज आती है, यार जिया तू ठीक तू है ना, क्या हुआ तुझे, तू इतनी लेट कैसे हो गई आने में, सब ठीक तो है ना? जिया को इस तरह से आता देखकर मिश परेशान होते हुए उससे पूछती है। नहीं यार, रास्ते में बस एक पागल अड़ियल आदमी मिल गया था, उसे सबक सिखा रही थी इसलिए लेट हो गया। जिया मिश की बात पर खुद को संभाल कर बात को बदलते हुए बोलती है, जिसे सुनकर मिश न समझी से पूछती है, मतलब यार ये सब छोड़ चल जल्दी विला चलते हैं, मैं बहुत थक गई हूँ, अब सारे इंट्रोगेशन यहीं पे कर लेगी क्या? जिया मिश की बात सुनकर बीच में ही बोलती है, ठीक है सॉरी बाबा गलती हो गई, अब चल। मिश बोलती है। जिया मिश और दोनों क्यूट बेबीज कुछ ही देर में एयरपोर्ट के बाहर थे। आसपास के सभी लोग जो वहाँ पे मौजूद थे वो बार बार उन्हीं की तरफ घूर घूर कर देख रहे थे, लेकिन बॉडीगार्ड्स ने उन्हें पूरी तरह से कवर करके रखा था, इस वजह से कोई भी जिया मिश या बेबीज में से किसी का भी फेस नहीं देख पाए थे। रेहान कार का डोर ओपन करता है जिया के बैठने के लिए। जिया भी कार में अपने बेबी को बिठाकर खुद भी बैठती है। मिशा भी उसी कार में जिया के साथ बैठती है। जिया के कार में बैठने के बाद रेहान कार का डोर क्लोज करता है, फिर खुद आगे की सीट में बैठ जाता है और ड्राइवर को कार स्टार्ट करने को बोलता है। रेहान की बात सुनकर ड्राइवर कार स्टार्ट करता है। कुछ ही देर में वो लोग वहां से निकल जाते हैं। उनके जाने के कुछ देर बाद आदित्य बाहर आता है। उसके साथ एक लेडी भी थी जो करीब चालीस की होगी, लेकिन उस लेडी ने खुद को काफी मेंटेन करके रखी हुई थी, इसलिए वो पैंतीस की ही लगती थी। बाहर आने के बाद आदित्य उस लेडी से रिस्पेक्ट के साथ बोलता है, बुआ आप ड्राइवर के साथ कपूर मैंशन चले जाइए, मुझे अभी कुछ जरूरी काम आ गया है, इसलिए अभी मुझे जाना होगा, मैं बाद में आपसे मिलता हूँ मेंशन में। फिर निहाल की तरफ देखकर उसे इंस्ट्रक्शन देता है बुआ जी को अच्छे से मेंशन पहुंचाने का और खुद वहां से निकल जाता है। निहाल भी बुआ जी को लेकर निकल जाता है। आदित्य इस वक्त कार में बैठा कार ड्राइव कर रहा था। उसके मन में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा था। उसे बार बार सुहानी का चेहरा ही याद आ रहा था। कुछ देर बाद आदित्य की कार एक बंगलो के बाहर रुकती है। ये वही बंगलो था जहाँ पे आदित्य और सुहानी साथ में ही रहते थे। आदित्य कार से बाहर निकलकर सीधे बंगलो के अंदर जाता है। वो जैसे ही कमरे में पहुंचता है उसे अपने कानों में किसी महिला के खिलखिला कर हंसने की आवाजें आती है। शुक्रन, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। नेक्स्ट एपिसोड आपके लाइक और कमेंट्स पे डिपेंड करता है। नेक्स्ट एपिसोड के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें और मेरे YouTube channel fantasy stories world को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.